मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें। Hi everyone, welcome to my channel. आज हम एक नया टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं और वो, वो क्रेडल का साइज़ का ऊपर है। अपना जैसे सिंपलेस्ट में वो ringframe में क्रेडल लगता है और उसका एक्चुअल क्रेडल का क्या यूज होता है, क्यों लगता है, उसका जो क्रेडल का जो आ, मतलब सैडल गेज करते हैं उसमें क्या रोल रहता है, कुल मिला के क्रेडल का क्या spinning इंडस्ट्री में क्या इसका इम्पोर्टेंस है और क्या क्या चीज़ का हम ध्यान देंगे ताकि वो एक सक्सेसफुल कंपोनेंट के हिसाब से यूज होगा। और ये देखो अपना जो क्रेडल का आ, मैंने जितना देखा है छत्तीस एम एम क्रेडल का है, उनतालीस एम एम का देखा, चालीस पॉइंट एक एम एम देखा, तियालीस एम एम देखा, फिफ्टी नाइन एम एम देखा, ऐसे चार पांच प्रकार का मैंने देखा। और वो क्रेडल का देखो इसका जो साइज़ बोलते हैं ना, यहाँ जैसे मिडल टॉप आर्बर रहता है, ये जो सेंटर है वो सेंटर से क्रेडल का जो लास्ट पॉइंट तक यहाँ तक ही रहता है, इसका जो डिस्टेंस उसको cradle size बोलते हैं। जनरली एम एम में आता है, ठीक है। मैं जो अप्रन जिसका ऊपर मतलब लगाते हैं वो जो मिडल आर्बर उसका बात कर रहा हूँ, उसका सेंटर टू वो क्रेडल का जो प्लास्टिक का जो पीस रहता है ना, या मतलब मेटल का जो भी है उसका टिप तक यहाँ तक जो होता है उसको अपन बोलते हैं क्रेडल बोलते हैं, मतलब साइज। तो उसके बाद देखो ये जो है यहाँ बीच में लगता है, स्पेशल लगता है। सिंपलेस्ट के केस में कभी कभी यहाँ पे भी स्पेशल लगता है, दोनों जगह क्रेडल में लगता है, दोनों जगह लगता है सिंपलेस्ट में। ringframe में जनरली एक जगह सेंटर में लगता है और स्पेशल साइज अलग अलग रहता है काउंट के हिसाब से, आपको मालूम है मटेरियल के हिसाब से। और ये जो दिखा पट्टी जैसा, ये टॉप अप्रन जो रबड़ का अप्रन रहता है, टॉप अप्रन है, वो cradle size के हिसाब से उसका साइज भी चेंज हो जाएगा, थिकनेस और लंबाई उसका अलग अलग कंपनी का अलग अलग सब आता है, थिकनेस अलग आता है और लंबाई वगैरह भी आता है। और ये टॉप अप्रन है, तो ये सब चीज़ ध्यान रखिए। इसका मैंने नक्शा इसीलिए काट के आपको बता दिया ताकि कंफ्यूजन नहीं हो। और ये जो यहाँ पे जो देख लो आर्बर देख रहे हो, मिडल वाला टॉप रोल जो होता है, इसको ऐसे मतलब जो सैडल होता है, टॉप आर्म होता है, वहाँ मिडिल में लगा दिया जाता है, ऐसे दबा दो कि आ जाएगा। तो क्रेडल का देखो डेफिनेशन क्या चीज़ है।
Cradle is a drop zone component जो टॉप आर्म की नीचे की पोर्शन में लगा रहता है, ऐसे नीचे से लगाते हैं। For simplex and ring frame, simplex में भी यूज होता है, ringframe में भी होता है। Made of fibre reinforced plastic, वो प्लास्टिक होता है बिल्कुल स्ट्रांग बना के, हाँ, इसको लगाते हैं, नहीं तो मेटालिक वाला भी लगता है। पहले ज़माने में मेटालिक पूरा पूरा था, आज के ज़माने में ये आ गया सस्ता सुंदर मजबूत, ठीक है। Which guide metallic material which guide and give a smooth rotation to top apron. ये जो टॉप अप्रॉन है इसको बिल्कुल स्मूथ रोटेशन देने के लिए ही ए, तैयार किया हुआ, और स्मूथ कैसे चलेगा, और to control the fibres very well in drop zone. और ड्रॉप जोन के अंदर जितना फाइबर आएगा कैसे कंट्रोल से आएगा उस हिसाब से दिया जाता है। और वो उसको देखो drop zone and a better grip to fibres. ये जो बॉटम अप्रॉन और टॉप अप्रॉन का अंदर ग्रिप रहता है वो ग्रिप देने के लिए भी लगता है। जैसे आपको एग्जांपल बताता हूँ, जैसे आप कोई गाड़ी चलाते हो, लोहे का पहिया तो नहीं लगाते हो, रबड़ का लगता है, टायर वगैरह लगता है। ऐसे ही मटेरियल जो आएगा इतना स्पीड में आता है, अगर लोहे की रोल के ऊपर जाएगा तो उसका क्वालिटी नहीं आएगा, चलेगा भी नहीं। इसीलिए अपन रबर का पाथ जैसा बनाते हैं इसको, क्योंकि उस जगह सब फाइबर जो होता है खुला हुआ आता है, ऐसे रोबिंग के हिसाब से नहीं आता है, जनरली खुला हुआ फाइबर आता है, इसीलिए इसको रबर का पाथ देते हैं हम लोग। वो देखो एक छत्तीस एम एम, उनतालीस एम एम, चालीस पॉइंट एक या चालीस जो भी है, इस पर क्या हो रहा है, cotton चौवालीस एम एम लेंथ तक आप स्पिन कर सकते हो। ये पहले ज़माने में छत्तीस एम एम था, बाद में उनतालीस एम एम, चालीस पॉइंट वन एम एम ये मॉडिफाइड क्या हुआ, मॉडिफाइड क्या हुआ, उसमें चौवालीस एम एम तक आप cotton का यूज कर सकते हो। सिंथेटिक चलाओगे तो चालीस एम एम तक चलाओगे तब जाके इफेक्टिव रहेगा। वो चालीस से ऊपर चौवालीस एम एम चलाओगे तो इतना ये मतलब बढ़िया वर्किंग नहीं रहता है, इसीलिए चौवालीस एम एम इक्यावन एम एम के लिए ये तिरालीस एम एम वाला बढ़िया रहता है, चल जाएगा कोई, लेकिन दिक्कत जाएगा थोड़ा क्वालिटी का। उसके बाद देखो तिरालीस एम एम में P S M, P V, P C up to fifty one M M length, fifty one M M length तक आप तिरालीस एम एम चलाओगे बढ़िया रहेगा। और फिफ्टी नाइन एम एम कब लगता है, जब ऊल का जैसे चौंसठ एम एम का रहता है, एक्रेलिक चौंसठ एम एम, साठ एम एम ऊपर वाला फिफ्टी नाइन एम एम में चलाओगे तो बढ़िया रिजल्ट रहता है। तो ये जनरली ये सिंथेटिक है, ये जो तिरालीस और उनसठ है ना, जनरली सिंथेटिक का है, ये ध्यान रखना मोस्टली।
cotton के लिए तो ये तीन बढ़िया है, ठीक है। और वो देखो इसका मैं बता दूँ, एग्जाम्पल बताता हूँ। एक एग्जाम्पल cotton उनतीस से तीस एम एम लेंथ, मतलब एक नॉर्मल cotton, और cradle size आपकी छत्तीस एम एम। तो एल एम डब्ल्यू में जब गेज करोगे, बॉटम रोल गेज होता है साढ़े बयालीस साठ एल एम डब्ल्यू में, और सैडल गेज होता है पचास सत्तावन। देखो ये जो बयालीस पॉइंट पाँच है मिनिमम गेज है, ये जो साठ एम एम है, कभी कभी साठ भी रख सकते हो, पैंसठ भी रख सकते हो, कोई ऐसा दिक्कत नहीं। और सैडल गेज पचास सत्तावन दिया, ये देखो पचास भी रखा। इसी मटेरियल में हम कभी fifty two point five, fifty two भी रखते हैं, उसका अलग कहानी है। अलग कहानी मतलब जैसे आप समझ लो डायड मटेरियल चला रहे हो, ब्लीच मटेरियल चला रहे हो, वो मटेरियल क्या आपस में मतलब आदेसिवनेस रहता है, मतलब पकड़ के रहते हैं एक दूसरों को, इसीलिए इसको थोड़ा वाइड गेज रखते हैं मिलान में, ठीक है। मिलान जो डायड cotton का या ब्लीच cotton का, तो ये जो पचास सत्तावन दिया मैंने सैडल गेज, ऐसा कोई फिक्स कहीं लिखा नहीं हुआ कि पचास होगा चलेगा। कभी कभी बिल्कुल एक्सपोर्ट क्वालिटी cotton लगता है तो अपन साढ़े उनचास उनचास भी रखते हैं, कभी कभी बावन तक भी जाता है। तो ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। और के टी टी एम में देखो चौवालीस इक्यावन, ये भी दोनों मिनिमम गेज है, ठीक है। उसमें आप सैडल गेज इक्यावन और फोर्टी एट ही रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, आप आपके मन में ये होता है ये साठ एम एम है सेम cotton में इक्यावन कैसे, तो आप ध्यान रखना एल एम डब्ल्यू मशीन का जो आ, मतलब बॉटम अपरन होता है उसका गाइड पुली रहता है, मतलब उसका अपरन इस तरह रहता है। देखो जैसे ये बॉटम रोल है ना, इसमें जो अपरन रहेगा, पट्टी रहता है इसमें, ये अपरन रहेगा ऐसे पीछे की तरफ ऐसे रहता है, गाइड पुल रहता है। ये हो गया एल एम डब्ल्यू, ठीक है। के टी टी एम में क्या होगा, ये जैसे बटम रोल है, ये उसका मतलब बार है, एल्यूमिनियम बार जो होता है, अपरन ऐसे ही रहेगा। तो यहाँ पे जो ज़्यादा जगह लेता है ना, इसीलिए अपन इधर एल एम डब्ल्यू में पीछे गेज ज़्यादा रखते हैं, के टी टी एम में ज़रूरत नहीं है। K T T M bottom पर पूरा मिडल रोल के साथ लगा हुआ रहता है। ऐसे ही समझ लो cotton सेम यही cotton रहा, आपने क्रेडल लगा उनतालीस चालीस पॉइंट एक इतना लगा, ठीक है। तो उसमें देखो बटम रोल गेज वही साढ़े बयालीस पीछे का थोड़ा बढ़ा देना, सिक्सटी फाइव कर देना। और सैडल गेज देखो तिरपन पॉइंट फाइव बासठ, यहाँ चेंजेस क्या आया, ये सैडल गेज थोड़ा बढ़ाना पड़ा क्योंकि cradle size बढ़ गया। तो के टी टी एम में देखो चौवालीस साठ और चौवन सत्तावन, ये क्रेडल जो सैडल गेज, ये बटम रोल गेज, ठीक है। और इसमें साठ के ऊपर चाहिए नहीं, इसमें पैंसठ तक है।
और सिंथेटिक में देखो ये तियालीस एम एम का क्रेडल है, अपन सिंथेटिक फाइबर समझ लो पी एस एफ चौवालीस एम एम का, तो एल एम डब्ल्यू में बावन सत्तर का गेज कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया चलेगा। सैडल गेज पचपन सड़सठ, ऐसे ही यहाँ तिरपन पैंसठ का लिया और छप्पन बासठ रहा के टी टी एम में। आपको इसका बारे में बता दूँ, देखो जैसे अपना क्रेडल अगर आपकी मटेरियल सेम है, अगर समझ लो फाइबर में स्ट्रेंथ ज़्यादा है, तब आपको थोड़ा वाइड गेज पीछे का जोन में रखना पड़ता है। आगे में सिंथेटिक में थोड़ा वाइड गेज रहेगा, क्योंकि अगर वाइड गेज नहीं रखोगे आवरण कटने की बीमारी बढ़ जाता है। आवरण कटना बहुत बड़ा बीमारी है। सिंथेटिक मिल में जो खर्चा बढ़ता है खाली आवरण और कट्स डैमेज का बढ़ता है, तो वो कैसे आवरण कैसे कट नहीं होगा उसके हिसाब से गेज करना पड़ेगा। नहीं तो आवरण का मतलब ज़्यादा वाइड गेज भी ज़रूरत नहीं, ज़्यादा टाइट गेज भी ज़रूरत है। टाइट गेज में भी आवरण कटेगा, वाइड गेज में भी रोविंग अंदर घुस के लपट जाता है, आवरण तोड़ देता है। और आवरण बचाने के लिए देखो चार पांच तरीका आपको बता देता हूँ, आप इसको याद रखें। आवरण बचाने का तरीका सबसे पहले है इसका जो अपना ट्रावर्स मोशन है ना, ट्रावर्स, मेरा एक चैप्टर है ट्रावर्स मोशन देखना, उसमें जो आवरण है ऐसे जैसे आवरण है देखना, आवरण के अंदर ऐसे ही कैसे कभी कभी खड़ा हो जा, खड्डा हो जाता है, मतलब यहाँ पे पूरा थिकनेस कम हो जाता है। वो क्यों होता है? समझ लो आवरण जो आपकी ट्रावर्स मोशन काम नहीं करता ना, ऐसे ऐसे जैसे यहाँ आठ एम एम तक, छः से आठ एम एम तक ऐसे ऐसे मतलब रोविंग ऐसे ऐसे हिलना चाहिए, ट्रावर्स का मोशन देता है, हिलता है, तो वो एक जगह नहीं चलेगा तो खड्डा नहीं होगा। अगर ट्रावर्स मोशन ख़राब है तो आवरण ख़राब हो जाएगा। और दूसरा चीज़ है, जब भी आप नया आवरण डालते हो एक साथ दोनों डालना, कौन सा, टॉप और बॉटम दोनों एक साथ डालना, एट ए टाइम डालना। कभी आप बॉटम आवरण डाला टॉप नहीं डालना, गलत है, दोनों एक ही साथ डालना। और जब नया आवरण डालते हो तो स्पीड थोड़ा कम रखना, speed reduce in new apron. इस पर क्या क्या क्यों रिड्यूस करा जाता है? इसलिए रिड्यूस करा जाता है, वो क्या है, रवा नहीं होता, मतलब आवरण स्मूथ नहीं होता, रफ रफ रहता है। उस पर इसीलिए पाउडर वगैरह थोड़ा डाल के और इसको चालू करते हैं। इसमें क्या हज़ार दो हज़ार आर पी एम कम रखते हैं, चौबीस घंटे के बाद बढ़ा देंगे चलेगा, लेकिन कम रखना ज़रूरी है। कम नहीं रखोगे तो अनड्राफ्टेड आएगा, तो आपकी वर्किंग ख़राब रहेगा, फिर कट्स वगैरह अप्रन वगैरह काट देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और चौथा चीज़ है मिडल आर्बर का मिडल आर्बर का इसका आप ये करना, ग्रीजिंग करना टाइमली, छः छः महीने में ग्रीजिंग करना। मिडल आर्बर ग्रीजिंग नहीं करेगा वो अप्रन को स्मूथली घुमाएगा नहीं। अगर स्मूथली नहीं घुमाएगा तो जो धागा आएगा मोटा पतला आएगा, रुक रुक के आएगा। तो मिडल आर्बर भी इसको बढ़िया से ये करना। और वो क्रेडल का अंदर सबसे पहले इसका अंदर सफाई, क्लीनिंग, ड्राफ्टिंग जोन क्लीनिंग, जो साइड से क्रेडल का साइड से सलाई से या गन से सफाई करना, ये रोज़ की काम है। अगर क्लीनिंग बराबर नहीं करोगे आप कितना ही बढ़िया सामान लगा दो फिर भी I P I बढ़ा हुआ रहेगा। तो कभी भी क्लीनिंग में आप ये नहीं करना, डिले नहीं करना। और ये जो क्रेडल का चीज़ है, ये देखो हर मिल में अलग अलग चलाते हैं। समझ लो आपको मैं एग्जांपल बोलता हूँ, एक एग्जांपल समझ लो आपने तीस काउंट चला रहे हो, तीस के डब्ल्यू चला रहे हो, ठीक है। फाइबर लेंथ है सत्ताईस से अट्ठाईस एम एम, ठीक है। अगर आपने वही तीस के डब्ल्यू चला रहे हो, वो आपको बढ़िया क्वालिटी का चाहिए, D C A thirty two का चला रहे हो cotton, जो कि छत्तीस एम एम का लेंथ है, वो स्ट्रेंथ भी अच्छा है, इसमें स्ट्रेंथ नॉर्मल। इस केस में भी क्या करना पड़ेगा मालूम है आपके जो आ, जो अपना फ्रंट जो टॉप रोल अप्रन जो है, जो क्रेडल की आगे से बटम रोल जो है, वो गैप थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ेगा, क्योंकि ये फाइबर में लेंथ तो है, दम भी बहुत ज़्यादा है, तो इसीलिए इतना कम गेज करोगी तो वो अनड्राफ्टेड आएगा। इसमें क्या सत्ताईस अट्ठाईस एम एम तो बराबर खुल जाता है ड्राफ्टिंग जोन में, इसमें खुलेगा नहीं, तो ये सिंथेटिक जैसा हो जाता है, तो इसमें वाइट थोड़ा रखना पड़ेगा। तो गेज वगैरह के लिए देखो कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। जिस मिल में जिस प्रकार का बढ़िया रिजल्ट आता है सब ट्रायल करके, आजकल का तो मतलब यू टी फाइव वगैरह है, उसमें चेक करिए I P I कितना आता है, गेज थोड़ा चेंज करके देखिए, ब्रेक ड्राफ्ट चेंज करके देखिए, और जो सैडल गेज बटम रोल उसको भी बटम रोल गेज दोनों ही इसको ट्रायल कीजिए, तो ये सब चीज़ आपको क्लियर हो जाएगा क्या क्या मतलब करने से सही होता है और क्या नहीं करने करना चाहिए। और ये जो वीडियो है बहुत इम्पोर्टेंट है। देखो आज की डेट में लोग बीस-बीस साल नौकरी कर लेते हैं, बटम रोल गेज पूछने से बता नहीं पाते, सैडल गेज बता नहीं पाते, क्योंकि वो इतना काम में व्यस्त रहते हैं कि टेक्निकल चीज़ में कोई घुस नहीं पाते। तो मैं सोचता हूँ ये चैनल आप देखने के बाद एक चीज़ तो आपको क्लियर हो जाएगा कि भाई अपन किस दिशा में चले। टेक्निकल चीज़ जान के काम करना बढ़िया चीज़ है। जैसे कहावत है, एक किसान बनना आसान है, लेकिन एक पढ़ा लिखा आदमी जब किसान बनता है ना, वो अलग तरीके से सोचता है, कैसे प्रोडक्टिविटी गेन आएगा, कैसे अनाज को बचाएगा, कैसे ये करेगा। ऐसे ही पढ़ा लिखा आदमी जैसा नौकरी करे तो बढ़िया रहता है। तो ये जो गेज और सैडल गेज जो चीज़ है, बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है और वो मेरे को उम्मीद है ये आपकी समझ में आ गया होगा। ये आज ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you.